Hello guys and welcome back to Aarushiraj vlogs. और आज मैं अभी सुबह से उठ चुकी हूँ और नहा ली हूँ और आज है karwachauth, तो सभी को हैप्पी karwachauth. और मेरा आप लोग को आवाज़ थोड़ा भारी लग रहा होगा क्योंकि मेरे को कोल्ड था और दस पन दस बारह दिन से मेरे को ऐसे ही लग रहा है और आरुषि का भी तबीयत ठीक नहीं है। आ, तो आज फेस्टिवल है तो मैंने सोचा आज तो पक्का ही वीडियो रिकॉर्ड करेंगे। तो चलिए अभी मैं उठ गई हूँ और आगे पूजा कर लेती हूँ अभी सुबह सुबह उठने के बाद में। आज मैं थोड़ा लेट उठी हूँ, सुबह मैं उठ उठ गई थी पहले ही। भगवान। Hello guys and welcome back to Aarushiraj vlogs. और आज का Vlog होने वाला है बहुत ही ज़्यादा स्पेशल। और पहले तो आप लोग को हैप्पी karwachauth. और आज है बहुत ही अच्छा और मेरा फेवरेट फेस्टिवल, मुझे बहुत पसंद है और मैं बहुत वेट करती हूँ। तो अभी मैं उठ चुकी हूँ और नहा चुकी हूँ। अभी आरुषि सो गई है, उसे मैंने सुला दिया क्योंकि बहुत सारे काम पेंडिंग है। आज जो भी पूजा का सामान वगैरह था वो मैं लेके आ चुकी हूँ, कुछ बाकी है तो उसको भी लाना है। मुझे मेहंदी भी लगाना है या मुझे लगाना है या फिर खुद लग, लगाऊंगी या फिर लगवाऊंगी, देखना है टाइम के अकॉर्डिंग। अगर आरुषि उठ गई तो मुझे थोड़ा प्रॉब्लम होगा बाहर जाने में, या फिर देखते हैं कैसा होगा। और ठीक है, तो मैं पूजा कर लेती हूँ अभी। और तो दोस्तों अभी मैंने पूजा कर लिया है, सूरज देवता का पूजा करने के बाद में जल चढ़ा दिया है और घर में भी मैंने दीप बत्ती कर दिया। और अभी मुझे बहुत सारे काम बाकी है। जो करवा होता है वो मुझे लाना था, मैंने ऑर्डर दे दिया था और सेम कलर का मुझे मिला नहीं था, इसलिए अब मुझे जाके लाना होगा। और अभी मम्मी मेहंदी लगा रही है खुद से, दिखाओ। <laughs> बहुत प्यारा लग रहा है। अभी मुझे मेरा भी लगाना और मम्मी जब तक सोची क्यों ना मैं हेल्प कर दूं, तो मम्मी अपना खुद का लगा रही है जल्दी जल्दी। अच्छा लग रहा
हैप्पी karwachauth सबको।
है। <laughs> हैप्पी karwachauth. आ तो दोस्तों अभी बस मैं थोड़ी देर में देखती हूँ, निकलती हूँ मार्केट और जल्दी से अपना काम कर लेती हूँ। मौसम भी बहुत अच्छा, मैं आपको दिखा दूँ, बिल्कुल ज़्यादा धूप वगैरह नहीं हुआ है तो प्यास वगैरह नहीं लगने वाला। मौसम एकदम ठंडा ठंडा सा है, शांत, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है।
ये मैंने लगाया है और ये मम्मी ने। मुझे भी उतना अच्छे से आता नहीं है पर हो गया। पीछे का दिखाओ। और ये आगे वाला थोड़ा सूख जाएगा तो पीछे लगा दूंगी। अच्छा लग रहा है।
बहुत अच्छा, thank you.
Aarushi सो रही है, सो रही है। तो दोस्तों वीडियो बनाने के बाद मैं बाहर चल गई थी मार्केट और मैं वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाई। यहाँ पर जो भी पेंडिंग था शॉपिंग वगैरह वो मैंने कर लिया, करवा भी मिल गया था। और ये देखिए मेरा मेहंदी, तो इस बार मैंने ज़्यादा भर भर के नहीं लगाया क्योंकि चूड़ी भी हो जाता है फुल हैंड्स, और ऊपर से जब छूटता है तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। तीज में मैंने फुल हैंड्स लगवाए थे तो मेरे को ये अच्छा लगा। और ये प्रिया की फ्रेंड ने बनाया है, बहुत ज़्यादा सुंदर है। तो अभी कुछ फाइव थर्टी सिक्स के अराउंड हो रहा है, तो घर क्लीन कर चुके हैं हम लोग और अभी हम लोग खाने के लिए बढ़ते हैं। खाना बनाने जा रही हूँ मैं, क्या क्या बनेगा तो हमारा मेन्यू में पूरी बनेगा, दाल फ्राई बनेगा, पनीर की सब्ज़ी और चावल और खीर। तो ये पांच चीज़ बनेगा क्योंकि फिर पूजा होने के बाद में हम लोग खाएंगे और भगवान का भोग भी लगाना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने ये आटा ले रखा है और आटे में आज मैं मैदा भी मिक्स करूँगी। आप लोग चाहे तो मैदा स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मैं मैदा यूज़ करूँगी। तो मैं इसमें मैदा ले लेती हूँ तीन चार चम्मच के हिसाब से, क्योंकि हम लोग पाँच छः लोग हैं तो पूरी जब बनता है तो सबको मज़ा आ ही जाता है, खाते ही हैं ज़्यादा। <laughs> तो तो चलिए मिक्स कर लीजिए मैदा, और जो पहले ड्राई आइटम्स है वो हम लोग डाल लेंगे। तो ये है अजवाइन, तो अजवाइन डाल दीजिए, डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। और ये अनियन सीड्स कलौंजी बोलते हैं उसे। तो इसे डालने के बाद में हम इसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल और थोड़ा सा नमक। रिफाइंड ऑयल हीटेड नहीं है, जो नॉर्मल रिफाइंड ऑयल होता वही है। और बस इसमें हम लोग थोड़ा सा सॉल्ट मिलाएंगे और फिर हम लोग इसे फिर हमें इसका एक डो बना लेना है।
चाय पी लो दिशु, दिशु पापा को चाय पीने दो और तुम बी एम डब्ल्यू में बैठो अपना। तो इसका बी एम डब्ल्यू ये रहा, जा दिशु डाल दीजिए इसमें।
रोएगी।
प्लीज रोना नहीं बेटी, सोना मेरा। Bye bye. Dishu इधर नहीं आना, किचन में नहीं आना, जाओ जाओ बेबी, यहाँ पे काम। तो दोस्तों आटा ये हमारा रेडी हो चुका है और क्योंकि इसमें मैदा भी मिक्स है, ऐसे नॉर्मल आटा भी रहेगा तो आपको कवर करके रखना चाहिए पाँच से दस मिनट के लिए, या फिर जब तक आप बनाओगे ना पूड़ी, आपको छाना जब तक के लिए रख दीजिए तो सॉफ्ट हो जाएगा और पूड़ी आराम से फैलेगा। तो ये हो गया हमारा, ये पहला पूड़ी का काम हो चुका है। अभी नेक्स्ट हम बनाएंगे पनीर। तो आप अपने अकॉर्डिंग पनीर का साइज़ आप डिसाइड कर सकते हैं और कट कर लीजिए, क्योंकि कार्तिक मास चल रहा है और हमारे यहाँ पे मम्मी कर रही है कार्तिक स्नान, तो फिर हम लोग अदरक लहसुन नहीं डालेंगे, बिना अदरक लहसुन का बनाएंगे, क्योंकि मैं तो खा रही हूँ लेकिन फिर आ, मम्मी के लिए अलग बनाना पड़ जाएगा। तो दोस्तों पनीर की सब्ज़ी हम बनाएंगे और जो भी सब्ज़ी या फिर दाल वगैरह बनाएंगे उसमें हम लोग आ, बिल्कुल भी लहसुन और प्याज का यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि कार्तिक मास चल रहा है और मम्मी स्नान कर रही है, सुबह उठ के कार्तिक स्नान कर रही है, तो मम्मी खाएगी नहीं लहसुन और प्याज वाला। तो इससे अच्छा है कि हम लोग भी ना खाएं, स्किप कर दें, क्योंकि डबल काम हो जाएगा। तो ये रहा हमारा पनीर डाइस हो चुका है। तो अभी आप लोग एक मिक्सी जार लीजिए और उसमें अपने अकॉर्डिंग हरी मिर्ची ले लीजिए, क्योंकि हम लोग अदरक लहसुन का यूज़ नहीं करेंगे तो हमको एक अच्छा पेस्ट चाहिए। अदरक यूज़ करेंगे, प्याज नहीं करेंगे। तो ये हो गया मिर्ची, और मैं मिर्ची डालूँगी रेड वाला भी पाउडर, इसलिए हरा वाला सिर्फ दो, और काजू चाहिए इसमें, तो दो टमाटर मोटा मोटा कट कर लीजिए और डाल दीजिए। तो टमाटर गया।
तो पाँच छः कली आप लोग काजू का भी डाल सकते हैं। और टमाटर हो गया, और ये है जीरा, तो जीरा और गोलकी डालेंगे हम लोग इसमें। और ये गोलकी मतलब ब्लैक पेपर, तो ज़्यादा नहीं, तीन चार डालेंगे इसको भी। और इसे ग्राइंड करके पेस्ट बना लेना है, तो इससे हमारा बन जाएगा पनीर का ग्रेवी। तो <clears throat> yes, मेरी बहन इसका पेस्ट बना के लाती है। जब तक के लिए हम लोग पनीर को फ्राई कर लेते हैं।
तो दोस्तों मैंने सोचा कि एक तरफ कढ़ाई में जब हम पनीर फ्राई करते हैं तो दूसरी तरफ क्यों ना टाइम सेव करने के लिए दाल फ्राई भी बना लें। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ अरहर दाल लिया और दो तीन बार आपको अच्छे से वॉश कर लेना है इसे। और मैं इसे प्रेशर कुकर में बना रही हूँ। बहुत सिंपल तरीके से बनाएंगे हम लोग, लहसुन और प्याज यूज़ नहीं करना है। तो सिर्फ हरी मिर्च डाला है मैंने, एक टमाटर कट करके डाला है और आपको अदरक ग्रेट करके डालना है, मैंने ग्रेट करके डाल दिया, आप पीस के भी डाल सकते हैं। और नमक और हल्दी। बहुत सिंपल तरीके से बनाएंगे हम लोग। दो तीन विजिल का वेट करेंगे और इसे हम लोग कड़ी पत्ते और सूखे लाल मिर्च से फ्राई कर देंगे दाल को। तो यहाँ पे दोस्तों मेरा लाइटर काम नहीं कर रहा था, इसीलिए मुझे मैचस्टिक का यूज़ करना पड़ा। और अभी दोनों काम जल्दी से हो जाएगा, एक तरफ हमारा दाल भी बन जाएगा और हम यहाँ पे पनीर भी फ्राई कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा कढ़ाई बहुत गर्म हो चुका है, तो हम लोग इसमें डाल रहे हैं रिफाइंड ऑयल और इसे हम लोग अच्छे से हीट कर लेंगे। उसके बाद हम लोग पनीर डालेंगे फ्राई करने के लिए। फ्रेंड्स आप लोग देख रहे होंगे कि माइक मेरा कनेक्टेड है, लेकिन आ, पता नहीं कैसे आ, मेरा शायद माइक है जो डिस्कनेक्ट हो चुका था या फिर चार्ज नहीं था। और मैं यहाँ पे बोलती जा रही हूँ, मैं यहाँ पे ये बोल रही हूँ क्योंकि मेरा वॉइस वहाँ पे कुछ भी रिकॉर्ड नहीं हुआ था जब मैंने वीडियो चेक किया एडिट करने टाइम पे। तो यहाँ पे हमारा ऑयल हीट हो चुका है और बहुत लोग का कंप्लेन रहता है कि उनका पनीर मतलब बहुत सॉफ्ट नहीं बना है और हार्ड हो जाता है। तो आपको क्या करना है उसके लिए मैं आपको ट्रिक बता दूं। और यहाँ पे थोड़े मसाले हैं जो मैं यूज़ करने जा रही हूँ, तो वो आप देख सकते हैं, तो आप वो रख लीजिए, तो आपका भी जो फ्लेवर है एकदम सेम टू सेम आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे मम्मी भी किचन में आई है और मम्मी देख रही थी कि भोग का प्रसाद रेडी हुआ है कि नहीं। और मम्मी पूरा मंदिर का देख रही थी और पूरा प्लेट रेडी कर रही थी। मम्मी यहाँ पे सबको हेलो बोल रही हैं। मेरा माइक कनेक्टेड नहीं था इसलिए कुछ भी आवाज़ रिकॉर्ड नहीं हो पाया।
और यहाँ पे पनीर दोस्तों फ्राई होने के बाद में जैसे आप निकालते हैं तो किसी बोल में आपको पानी डाल के उसे ढक लेना है, तो पनीर कभी भी हार्ड नहीं होगा, सॉफ्ट ही रहेगा और हमारा पनीर फ्राई भी हो जाएगा। और यहाँ पे दिशु मेरे पीछे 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 बार बार आ जा रही थी, इसे कुछ भी मिल रहा था उसे सब कुछ खाना है मुंह में लेके। तो दोस्तों चलिए अभी हम लोग दाल भी हमारा दो तीन सीटी लग चुका है, तो हम लोग अभी पनीर का ग्रेवी स्टार्ट करते बनाना। तो इसमें आपको सूखा लाल मिर्च और जो भी गरम मसाला आप यूज़ करते हैं वो डाल लीजिए। तो यहाँ पे मैंने दालचीनी और एक बड़ी इलायची, तेज़पत्ता डाला है। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक आ, कटा हुआ टमाटर, तो आप अपने हिसाब से डाल लीजिए। यहाँ पे मैं जीरा भूल गई थी तो जीरा डाल दी हूँ। और टमाटर डालने के बाद में आपको भागना दोस्तों <laughs> क्योंकि ये बहुत ज़ोर से उड़ता है, आ, क्योंकि इससे पहले प्याज वगैरह नहीं डाला है ना, तो डायरेक्ट ऑयल में डाल रहे हैं तो थोड़ा उड़ेगा, इसीलिए थोड़ा ध्यान से। उसके बाद में जैसे ही टमाटर हल्का सा फ्राई होता है तो हमें अपना जो प्योरे हमने रेडी किया था काजू का, हरा मिर्च का, उसे आपको ऐड करके उसे भी स्टर करना है।
तो जैसे ही यहाँ पे हमारा मसाला हमने यहाँ पे डाल दिया है दोस्तों, तो यहाँ पे आप एक बार स्टर कर लीजिए। और जो भी मसाले मैंने आपको शुरू में दिखाए थे वो अभी हम लोग इसमें ऐड करेंगे। तो आपको जितने भी मसाले हैं, कश्मीरी लाल मिर्च, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, धनिया पाउडर, वो सब कुछ आपको डाल देना है। और शाही जीरा मसाला पाउडर, जीरा मसाला और गरम मसाला भी आप डाल सकते हैं। मैंने स्किप कर दिया था क्योंकि मैंने खड़ा खड़ा गरम मसाले डाला है इसमें। और यहाँ पे आरुषि मेरे पीछे पीछे ही लगी है। ऐसे वो टीवी देखती रहती है, लेकिन वो जब देखती है कि मैं किचन में हूँ तो वो भी मेरे पीछे पीछे आ जाती है। और फिर इसे एक अच्छे से बॉईल के लिए लाना है। और हमारा जो पनीर का सब्जी है वो अपने आप ही और जितना भी एक्सेस ऑयल है वो ऊपर छोड़ देगा। और
मैंने शाही जीरा मसाला नहीं डाला था, सॉरी शाही पनीर मसाला, तो वो पनीर मसाला डाल दे रही हूँ मैं। वो एवरेस्ट का यूज़ करती हूँ, आप दूसरे ब्रांड का भी यूज़ कर सकते हैं और इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे फिर आपको क्या करना है, मसाला हमारा थिक हो चुका था, तो जो पनीर में आपने पानी डाला था उसका ध्यान रखिएगा कि आपको ज़्यादा पानी नहीं डालना है, उतना ही डालना है जो ग्रेवी ग्रेवी में हम उसे अच्छे से कुक कर सकें, और हमें ग्रेवी पतला भी नहीं रखना है। तो अब यहाँ पे आप जितना भी पनीर है वाटर के साथ डाल दीजिए। उसके बाद में आपको एक अच्छे से बॉयल लाने के लिए रखना है और देखिए कि आपको कितना थिक चाहिए पनीर। उसके बाद में आप गैस ऑफ कर सकते हैं और हमारा यहाँ पे पनीर का सब्ज़ी रेडी है। और आप इसे धनिया पत्ते के साथ में गार्निश कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा दाल फ्राई भी रेडी हो चुका है और हम लोग बना रहे हैं अब सेमिया। तो यहाँ पे आपको घी ले लेना है, तो आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिए। तो मैं थोड़ा ही घी थोड़ा ही बना रही हूँ सेमिया, इसलिए मैंने एक ही स्पून लिया है। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो इलायची, और आप जो भी ड्राई फ्रूट यूज़ करते हैं वो डाल लीजिए। तो मैंने यहाँ पे काजू किशमिश लिया है और इसे फ्राई करके निकाल लिया, क्योंकि मेरा घी बहुत ज़्यादा हीट हो चुका था तो कहीं जल ना जाए इस वजह से। और फिर मैंने इसमें बादाम भी फ्राई करके निकाल लिया है। उसके बाद में आपको जल्दी से जो भी हमारा जो सेमिया है वो आपको फ्राई कर लेना है। तो सेमिया यहाँ पे मैं वीट वाला यूज़ कर रही हूँ, मैदे वाला नहीं है। तो वहाँ आपको वो भी अच्छे से ब्राउन हो जाए, जब आप देख ले कि ये ब्राउन हो गया है, उसके बाद में आपको इसमें दूध मिक्स करना है और इसे एक दो बॉयल के लिए आपको इसका वेट करना है। जैसे ही बॉयल हो जाए अच्छे से और आपका सेमिया पक जाए, तो थोड़ा जब हमारा सेमिया लूज़ रहे, मतलब पतला रहे, तभी आपको गैस बंद कर देना है। उसके बाद हम लोग शुगर मिक्स करेंगे, क्योंकि तो दोस्तों जब तक हमारा सेमिया बॉयल हो रहा है तब तक मैंने यहाँ पे एक बर्तन चढ़ा दिया। यहाँ पे हम लोग जीरा राइस बनाएंगे। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, एक बर्तन ले लीजिए, उसमें एक रिफाइंड ऑयल रखना है आपको बहुत कम। और यहाँ दिशु बहुत ज़्यादा मुझे तंग कर रही थी, बहुत परेशान कर रही थी। उसे बहुत मज़ा आता है अब सामान गिराने में, और वॉकर में वो चलती है तो बहुत मज़ा करती है वो। तो आपको यहाँ पे ऑयल लेना है और इसमें आपको शाही जीरा डालना, नॉर्मल जीरा नहीं है ये, नॉर्मल जीरा से थोड़ा पतला होता है, तो आपको ये वाला शाही जीरा यूज़ करना है। और जैसे ही मेरा ऑयल बहुत ज़्यादा हीट हो चुका था तो उसे बंद कर देना है जीरा डालने के बाद में, और आपको गैस बंद कर लेना है। फिर यहाँ पे एक तरफ हमारा सेमिया भी अच्छे तरीके से कुक हो चुका था, तो अब इसी स्टेज पे हम लोग यहाँ पे सेमिया को बंद कर लेंगे। और बंद करने के बाद मैं यहाँ पे चार से पाँच स्पून शुगर डाल रही हूँ। हम लोग शुगर लास्ट में इसीलिए डालते हैं क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि दूध फट जाता है, इसीलिए आप लोग गैस बंद करके डालें या फिर बंद करने टाइम ही डालें। उसके बाद में क्योंकि सेमिया खुद गर्म रहता है तो अपने आप शुगर को डिज़ोल्व कर देता है। और यहाँ पे हमारा सेमिया भी रेडी हो चुका है। और दूसरी तरफ ये हमारा जो ऑयल है जिसमें हमने शाही जीरा डाला, अब हम इसमें पानी डालेंगे और उसके बाद में हम अपना जो चावल है बॉयल आने के बाद में पानी को हम इसमें अपना जो धुला हुआ चावल है उसे हम लोग इस तरीके से बहुत आसान तरीके से आप ही अपना व्रत का थाली बना सकते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे मैं रेडी हो चुकी हूँ और यहाँ पे मैं करवा माता का पूजा कर रही हूँ और चंद्रदेव का पूजा हम लोग बाद में करेंगे। यहाँ पे पूजा करने के बाद में नौवेद यहाँ पे अर्पित करते हैं और जो भी सोलह श्रृंगार है जो हम लोग करते हैं माता रानी को वो देते हैं यहाँ पे चढ़ावा और प्रसाद देकर यहाँ पे हम लोग चंद्र भगवान का आवाहन करते हैं कि वो जल्द से जल्द ऊपर उगे और हम लोग उनको फिर वहाँ पे जल अभिषेक करते हैं।
सामने सामने चांद जी भी दिख रहे हैं। तो दोस्तों फाइनली चांद आ गए हैं जिनका इंतजार था, और हम लोग ऊपर हैं और आरुषि यहाँ खेल रही है। तो इसके लिए हम लोग चटवट लेके आए ताकि परेशान ना करे। तो अभी हम लोग जल्दी जल्दी पूजा कर लेते हैं।
तेरे माही लाके जो कोई सारी दुनिया भी दे दे अगर तो किसे दुनिया चाहिए। तू है तो मुझे फिर और क्या चाहिए, तू है तो मुझे फिर और क्या चाहिए।
मैं आपको सबसे सुंदर हमारे घर का एक सदस्य है, उसका नाम है पुट्टू कुमारी, उसको दिखाती हूँ। दुनिया में इतना सुंदर कोई नहीं है जितना मेरा सुंदर पुट्टू कुमारी है। वो उसकी नानी है। दूसरी देखिए सबको हाय बोल रही है, हाय।
सुनिए ना, आप एक वीडियो लीजिए ना पहले, मैं पीछे से रहूंगी फिर मैं। तो फाइनली दोस्तों अब मैं जल पी रही हूँ,
अरे मेरे बुतरू को लेके आओ जीजा।
बहुत रेस्ट हो गया। चलो thank you करवा भगवान पूजा अच्छे से करने के लिए। I hope कि आप लोग ने भी बहुत अच्छे से अपना पूजा किया होगा। आ, तो चलिए दोस्तों अब मैं नीचे जाती हूँ तो फिर आगे वीडियो रिकॉर्ड करूँगी।